नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Maharshi campus पे। दोस्तों आज हम स्टैटिक जीके एक नई सीरीज शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें दोस्तों आज हम assam rajya के बारे में बहुत अच्छे से डिटेल से पढ़ेंगे। और दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपका assam rajya से सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं होगा। उम्मीद है दोस्तों ये सीरीज आपको पसंद आएगी। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। 26 जनवरी 1960 को असम का गठन हुआ। दिसपुर राजधानी है, लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी है। और डिस्ट्रिक्ट की बात करें दोस्तों 33 डिस्ट्रिक्ट हैं असम के अंदर। और सीएम की बात करें दोस्तों सर्वानंद सोनोवाल यहाँ के सीएम हैं और जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर हैं। सीट की बात करें तो 126 विधानसभा की सीट हैं, लोकसभा की 7 सीट हैं, राज्यसभा की 14 सीट हैं। और हाई कोर्ट की बात करें तो दोस्तों गुवाहाटी हाई कोर्ट है। और चीफ जस्टिस की बात करें तो सुधांशु धूलिया यहाँ के चीफ जस्टिस हैं। दोस्तों गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंडर अगर बात करें तो असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मिजोरम आते हैं। दोस्तों असम का कुल क्षेत्रफल अठहत्तर हजार चार सौ अड़तीस किलोमीटर स्क्वायर है। इंडिया में एरिया वाइज रैंक की बात करें तो सिक्सटीन्थ और पॉपुलेशन में रैंक की बात करें दोस्तों फिफ्टींथ है। ऑफिशियल लैंग्वेज दोस्तों असमिया है। सिंबल ऑफ स्टेट की बात करें, state bird white winged wood duck है। और स्टेट एनिमल की बात करें तो वन हॉर्न्ड राइनोज है। स्टेट फ्लावर की बात करें तो राइनकोस्टाइलिस रेटूसा है। और स्टेट ट्री की बात करें डिप्टेरोकार्पस मैक्रो है। स्टेट डांस दोस्तों बिहू है और स्टेट रिवर ब्रह्मपुत्र नदी है। स्टेट ड्रिंक दोस्तों यहाँ की चाय है। नेशनल पार्क के ऊपर अगर बात करें दोस्तों तो सबसे पहले ओरंग नेशनल पार्क है। दोस्तों आप सभी को पता है काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है और ओरंग नेशनल पार्क के अंदर दोस्तों एक सींग वाला गैंडा पाया जाता है, इसलिए इसको मिनी काजीरंगा भी कहा जाता है। और दोस्तों 13 अप्रैल 1919 को इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया था। उसके बाद दोस्तों ये किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला नेशनल पार्क है। और दोस्तों ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। 1985 में इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर शामिल कर दिया गया था और 2006 में इसे टाइगर रिजर्व के रूप में। दोस्तों ये असम के दो जिले गोलाघाट और नोखा गांव के अंदर पड़ता है। और एक सींग वाले गैंडे के अतिरिक्त दोस्तों यहाँ पे एशियाई हाथी भी पाए जाते हैं। और ये असम का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। 1905 में दोस्तों इसे नेशनल पार्क घोषित कर दिया गया था।
उसके बाद दोस्तों मानस नेशनल पार्क, यह टाइगर रिजर्व, बायोस्फीयर रिजर्व और हाथी रिजर्व के रूप में दोस्तों इसे घोषित किया जा चुका है। और दोस्तों ये यूनेस्को की नेचुरल वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी शामिल हो चुका है। उन्नीस में दोस्तों इसको नेशनल पार्क घोषित किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों नामेरी नेशनल पार्क, उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे नेशनल पार्क घोषित किया जा चुका है। डिब्रू साइखोवा, दोस्तों ये असम के डिब्रूगढ़ जिले के अंदर पड़ता है और पहले यह सफेद पंखों वाले देवहंस के संरक्षण के लिए बनाया गया था, लेकिन बाद में यह जंगली घोड़े और सफेद पंखों वाली बत्तख के रूप में प्रसिद्ध हो गया। उन्नीस सौ अठहत्तर में इसे नेशनल पार्क घोषित किया गया। दोस्तों उम्मीद है ये सीरीज आपको पसंद आ रही होगी, तो अपने चैनल Maharshi Campus को सब्सक्राइब जरूर करना। अगला नेशनल पार्क है दोस्तों दिहांग पटकाई, इसे 2020 के अंदर दोस्तों नेशनल पार्क घोषित किया गया है। अब देखते हैं दोस्तों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वन्यजीव अभ्यारण्य। यहाँ पे दोस्तों बोरनाडी, चक्करशिला, पोबिटोरा, दीपोरबिल, बोरेल, दिहांग पटकाई, नेम्बोर, सोनई रुपई और गर्म पानी, ये दोस्तों यहाँ की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दोस्तों यहाँ पे प्रस्तावित हैं, नॉर्थ कार्बी और बोर्डोबम बिलमुख। इंपॉर्टेंट फेस्टिवल की बात करें दोस्तों, बिहू, बाथो, ब्रह्मपुत्र बीच, ब्रह्मपुत्र बीच, गर्जा, खेरई, माघ बिहू, माजुली, पोराग, सोकिरोई, टी फेस्टिवल, रोंकर और हच्चा के कन, ये दोस्तों यहाँ के इंपॉर्टेंट फेस्टिवल हैं। प्रमुख मेले की बात करें दोस्तों, अंबुबाची, जोनबिल और रोंगली, ये दोस्तों यहाँ के प्रमुख मेले हैं। इंपॉर्टेंट ट्राइब की बात करें दोस्तों, बोडो, मिसिंग, कार्बी, तीवा। तीवा को दोस्तों लालुंग भी कहा जाता है। बोडो, कचारी, नागा, दिमसा, कुक्की और खमाती। इंपॉर्टेंट डांस की बात करें दोस्तों यहाँ पे बिहू, बोर्टल, जुमेर और बागुरुम्बा, ये दोस्तों यहाँ के इंपॉर्टेंट डांस हैं। इंपॉर्टेंट टेम्पल की बात करें दोस्तों, कामाख्या बहुत ज्यादा फेमस है, महामाया धाम, लंकेश्वर, नवाग्रह और रुद्रेश्वर। फेमस पर्सनैलिटी में दोस्तों गोपीनाथ बोरदोलई, ये असम के पहले सीएम हैं। ज्योति प्रसाद अग्रवाला, ये असम के पहले फ़िल्म मेकर हैं। ये दोस्तों भूपेन हजारिका हैं, जो कि असम के प्रसिद्ध गायक, संगीतकार, कवि और समाजसेवी हैं। दोस्तों, इन्हें भारत सरकार के द्वारा भारत रत्न, पद्म भूषण और दादा साहब फाल्के पुरस्कार से इन्हें नवाजा जा चुका है। नेक्स्ट है दोस्तों, वीरेंद्र कुमार भट्टाचार्य, जो कि प्रथम असमिया लेखक हैं, जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया था। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर भौगोलिक स्थिति के ऊपर हम बात करें, असम पूर्वोत्तर राज्यों का प्रवेश द्वार कहा जाता है और असम की प्रमुख नदी दोस्तों ब्रह्मपुत्र है। दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम तिब्बत में मानसरोवर झील से होता है और ब्रह्मपुत्र नदी दोस्तों तीन देशों से होकर बहती है, चाइना, इंडिया और बांग्लादेश। दोस्तों, चाइना में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो कहा जाता है, भारत में अरुणाचल प्रदेश में इसे देहांग कहा जाता है, असम के अंदर दोस्तों इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है और बांग्लादेश के अंदर दोस्तों इसे जमुना का के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, असम के तीन डिस्ट्रिक्ट ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर पड़ते हैं, गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ और तेजपुर। दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी जैसे ही डिब्रूगढ़ डिस्ट्रिक्ट से निकलती है, डिब्रूगढ़ और लखीमपुर के बीच दोस्तों वह दो शाखाओं के अंदर विभाजित हो जाती है और फिर वहीं पे विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप माजुली का निर्माण करती है। दोस्तों, माजुली को असम की सांस्कृतिक राजधानी कहा जाता है। माजुली का हेडक्वार्टर जोरहाट सिटी है, जो कि माजुली से 12 किलोमीटर दूरी पर पड़ती है। माजुली का क्षेत्रफल की बात करें दोस्तों 1250 स्क्वायर किलोमीटर है। 1 सितंबर 2016 को इसे Guinness book of world record के अंदर शामिल कर दिया गया था, दुनिया के सबसे बड़े नदीय द्वीप के रूप में। दोस्तों, देश का एकमात्र ऐसा जिला है जिसका पूरा क्षेत्रफल नदी के बीचों बीच है। माजुली को सत्रों और मठों की नगरी कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ पे ये जूली नहीं माजुली है। माजुली को असमिया संस्कृति तथा वैष्णव धर्म का प्राण भी कहा जाता है। इंपोर्टेंट लेक की बात करें दोस्तों, हदुम्बी, दिगली फुकरी, दिपोर, हाफलोंग और सोनबिल। हाईएस्ट पीक की बात करें असम की, वो है दोस्तों नामचा बारवा, जो कि सतहत्तर सौ बयासी मीटर हाइट है दोस्तों।
अब असम के बारे में दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। असम को दोस्तों प्राचीन भारतीय ग्रंथों के अंदर प्राग ज्योतिषपुर के नाम से जाना जाता था। भारत का के अंदर चाय का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, जो कि कुल चाय का बावन परसेंट से अधिक उत्पादन करता है। भारत का सबसे बड़ा प्राकृतिक चिड़ियाघर assam rajya चिड़ियाघर है। एशिया का दोस्तों सबसे पुराना अखाड़ा रंगहार शिव सागर, ये भी असम के अंदर है। भारत का सबसे लंबा पुल दोस्तों भूपेन हजारिका पुल, ये असम के अंदर है। दोस्तों ये पुल असम और अरुणाचल प्रदेश को आपस में जोड़ने का काम करता है। एशिया की सबसे पुरानी रिफाइनरी और कच्चे तेल का जन्म स्थान डिगबोई, ये भी दोस्तों असम के अंदर ही है। आज़ादी के बाद असम की राजधानी शिलोंग थी, जो कि एट प्रेजेंट मेघालय की कैपिटल है, लेकिन उस समय अलग राज्यों की मांग हुई तो उन्नीस सौ अड़सठ में असम से नागालैंड को और उन्नीस सौ बहत्तर में मेघालय और मिजोरम को असम से अलग कर दिया गया। असम की सीमा भूटान और बांग्लादेश दो देशों से लगती है। ब्रह्मपुत्र नदी को असम की लाइफलाइन कहा जाता है। भारत में सबसे ज्यादा जंगली भैंस असम के अंदर पाई जाती है और भारत में सबसे ज्यादा कच्चे तेल के भंडार ये भी असम के अंदर हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार दोस्तों असम का लिंगानुपात नौ सौ चौवन रेशो एक हजार है। उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करना और कमेंट करके अपनी राय जरूर देना और आपके अपने चैनल Maharshi Campus को सब्सक्राइब करना मत भूलना और दोस्तों बेल के आइकन को प्रेस जरूर कर लेना ताकि ऐसी ऐसी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकें। Thank you दोस्तों।